नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel R K Yojana पर। एक और नया ताज़ा अपडेट, लेटेस्ट न्यूज़ आप सभी pension धारकों के लिए लेकर हाजिर हो चुके हैं। आज की यह जानकारी उत्तर प्रदेश राज्य के अधीन आने वाले जितने भी बुजुर्ग pension धारक हैं, साठ साल pension का लाभ ले रहे हैं, उन सभी के लिए आज की यह एक महत्वपूर्ण जानकारी है। यदि आप भी एक बुजुर्ग व्यक्ति हैं या आपके परिवार में कोई ऐसे बुजुर्ग व्यक्ति निवास करते हैं जिसकी pension बनी हुई है, आज की यह खबर, यह जानकारी आपके लिए ही है। जैसे कि आप नोटिफिकेशन में देख रहे हैं, under processing with agency pending at P F M S, payment pending, ये सभी ऑप्शन देखने को मिल रहे हैं जब pension धारक अपना pension पेमेंट स्टेटस चेक कर रहे हैं। आखिरकार वृद्धावस्था pension kab aaegi, वृद्धावस्था पेंशन योजना का पैसा कब लाभार्थियों के बैंक खाते में सरकार की तरफ से ट्रांसफ़र किया जाएगा, ये सभी जानकारी आपको इस वीडियो के माध्यम से मिलने जा रही है। वीडियो की शुरुआत करने से पहले हमारा आपसे निवेदन है, यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा, साथ ही बेल आइकन के बटन को प्रेस करना ना भूलें, ताकि जो हमारी वीडियो का नोटिफिकेशन है वह सबसे पहले आपको प्राप्त हो और आप सबसे पहले ही उसका लाभ उठा सके। चलिए वीडियो की शुरुआत कर लेते हैं। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ की सरकार की तरफ से उत्तर प्रदेश राज्य के अधीन आने वाले जितने भी दिव्यांग, विधवा, वृद्धावस्था और तलाकशुदा pension धारक हैं, इन सभी pension धारक को सरकार की तरफ से एक हज़ार रुपये प्रति महीना pension राशि दी जाती है। हालांकि उत्तर प्रदेश राज्य में हर महीने pension बैंक खाते में ट्रांसफ़र नहीं की जाती, तीन महीने के अंतराल पर यह किस्त ट्रांसफ़र की जाती है। आप कह सकते हैं कि इस राज्य में तिमाही किस्त केंद्र सरकार, माफ़ कीजिएगा, राज्य सरकार की तरफ से लाभार्थियों के बैंक खाते में ट्रांसफ़र की जाती है। अब तीन महीने के देखिए तीन हज़ार रुपये ये रुपये हो चुके हैं। वर्ष दो हज़ार चौबीस के अंतर्गत अब तक पहली जो तिमाही किस्त थी वह अप्रैल, मई और जून महीने की थी, जो कि लाभार्थियों के बैंक खाते में पहले ही ट्रांसफ़र की जा चुकी है। अब pension धारकों को तीन तीन हजार रुपये जो pension राशि मिलने जा रही है वह जुलाई, अगस्त, सितंबर महीने की है, जो कि सबसे पहले विधवा महिला और तलाकशुदा महिलाओं को दी जा रही है। सबसे पहले इनको ही ये pension राशि मिलना शुरू हुई थी। इसके बाद जो बुजुर्ग व्यक्ति हैं, साठ साल pension योजना का लाभ ले रहे हैं, ओल्ड एज pension का लाभ ले रहे हैं, तो इन pension धारकों को सरकार की तरफ से जल्द ही pension राशि दे दी जाएगी। इनके बैंक खाते में ये पैसा क्रेडिट कर दिया जाएगा। हालांकि जो pension धारक हैं, बात हो रही है यहाँ पर ओल्ड एज pension धारकों की, जो ये pension धारक है, यदि ये pension धारक pfms की ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर अपना pension payment status चेक करते हैं तो उनका कुछ इस प्रकार से लिखा आता है, जैसे कि तीन हज़ार रुपये यहाँ पर लिखे हुए हैं और यहाँ पर कुछ पर्सनल इन्फॉर्मेशन होती है। रिक्वेस्ट डेट इकतीस अगस्त, किसी का तो इकतीस अगस्त शो हो रहा है, किसी का तीस अगस्त यहाँ पर देखने पर मिल रहा है। इसके बाद जो वैलिड स्टेटस है यहाँ पर ये इकतीस अगस्त है और जो फंड स्टेटस है, जैसे हमने आपको कहा अंडर प्रोसेसिंग विद एजेंसी, अभी तक ये यहाँ पर ये लिखा आ रहा है। और इसके बाद यहाँ पर एन ए है, पेंडिंग at PMS credit status में है Payment Pending, तो कुछ इस प्रकार से लिखा आ रहा है। अब बात हो रही है कि वृद्धावस्था पेंशन कब आएगी, तीन तीन हजार रुपये ये pension राशि कब बुजुर्ग व्यक्तियों के बैंक खाते में सरकार की तरफ से ट्रांसफर की जाएगी। देखिए यहाँ पर हम आपकी जानकारी के लिए बता दें कि जैसे आप यहाँ पर ये देख रहे हैं कि दो स्टेप आपके कंप्लीट हो चुके हैं। अब जो पेंडिंग है यहाँ पर ये अंडर प्रोसेसिंग विद एजेंसी के साथ पेंडिंग में है। जैसे ही ये कार्य पूरा हो जाएगा, आपका यहाँ से जो लिखा है ना पेंडिंग at pfms, ये हट जाएगा। ये हटने के बाद आपको शो होगा यहाँ पर कि किस तारीख में यहाँ पर ये बैंक रिसीव हुआ है और जिस तारीख में बैंक रिसीव होगा, हो सकता है उसी तारीख में या फिर अगली तारीख में यहाँ पर क्रेडिट स्टेटस भी आपका शो हो जाए। अब देखिए ये कार्य पूरे होने में, देखिए बात करते हैं इस कार्य के बारे में, ये कार्य कंप्लीट होने में सात से दस दिन का समय लग जाता है इसको। जैसे ये कार्य पूरा होगा, इसके बाद यहाँ पर दो से तीन दिन का समय इस कार्य पूरे होने में लग जाता है और जैसे ये कार्य पूरा होता है तो अगले दिन ये कार्य भी पूरा हो जाता है। तो आप कह सकते हैं दस से पंद्रह दिन का समय इन कार्यों को कंप्लीट होने में लग जाता है। ये pension ट्रांसफ़र करने की प्रक्रिया है जो कि अब तक जो ओल्ड एज pension धारक है, दो प्रक्रिया पूरी हो चुकी है। तीसरा जल्द ही पूरा होगा, तीसरे के बाद फिर ये चौथा है और ये पांचवा। यहाँ पर हम आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इस बार भी कुछ ऐसे pension धारक हैं जिनको pension नहीं मिल पाएगी। कौन से वे pension धारक हैं जिनका बैंक खाता आधार कार्ड से लिंक नहीं है।
जी हाँ, डीबीटी जिसे बोला जाता है डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफ़र एनपीसीआई, जिसका ये कार्य पूरा नहीं है, इस बार वे pension धारक जुलाई, अगस्त, सितंबर महीने की pension से वंचित रहने वाले हैं, उनको pension नहीं दी जाएगी। बैंक खाते में pension को ट्रांसफ़र कर दिया जाएगा केवल उन्हीं लाभार्थियों बैंक खाते में जिनका बैंक खाता आधार कार्ड से लिंक है, एनपीसीआई मैपिंग है, डीबीटी भी इनेबल है, केवल उनको ही pension दी जाएगी। यहाँ पर हम आपकी जानकारी के लिए बता दें कि जो उत्तर प्रदेश राज्य के ओल्ड एज pension धारक हैं, बावन लाख से अधिक इन pension धारकों की संख्या है जिनको राज्य सरकार की तरफ से pension दी जाएगी। अब जैसे हमने आपको बताया कि 10 से 15 दिन का समय इसको पूरा होने में लग जाता है, ये कार्य पूरे होने में। जैसे ही कार्य पूरा होगा आपके बैंक खाते में pension को ट्रांसफ़र कर दिया जाएगा। बस कुछ दिनों का इंतज़ार आप और कर लीजिए, जल्द ही आपके बैंक खाते में pension को ट्रांसफ़र कर दिया जाएगा। अब देखिए, बहुत से ऐसे pension धारक हैं जिनको pfms की ऑफिशियल वेबसाइट से अपना pension Payment status चेक करना नहीं आता है। कैसे चेक किया जाता है कि आपके बैंक खाते में pension पहुंची या फिर नहीं पहुंची, और यदि नहीं पहुंची तो आपकी pension कहां पर पेंडिंग है, किस स्टेप तक आपकी pension कंप्लीट हो चुकी है प्रक्रिया। तो चलिए वह हम आपको तरीका बता देते हैं कि कैसे देखा जाता है। pfms से pension Payment status कैसे देखें, वह चेक करने के लिए सबसे पहले आपको अपने मोबाइल फ़ोन में गूगल क्रोम ब्राउज़र को ओपन कर लेना है, जैसे हमने यहाँ पर ओपन किया हुआ है। ओपन करने के बाद आपको लिखना है pfms, जी हाँ, इतना लिखिए और इसको सर्च कर दीजिएगा। अब जैसे हमने सर्च किया, देखिए प्रोसेस चल रही है। जैसे ये प्रोसेस कंप्लीट होती है तो हमारे सामने एक अलग तरह का इंटरफेस ओपन हो जाता है। देखिए जैसे यहाँ पर लिखा आ चुका है DBT status of beneficiary and payment detail, इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे हमने क्लिक किया हमारे सामने अगला पेज भी ओपन हुआ और देखिए सबसे पहले क्या कार्य करना है, ये तीन बिंदी आपको यहाँ पर नज़र आ रही होगी, इन तीन बिंदिया पर क्लिक कीजिएगा। क्लिक करने के बाद आपको अपने मोबाइल फ़ोन में यहाँ पर क्लिक करके डेस्कटॉप साइट को ओपन कर लेना है। जैसे हमने किया हुआ है, हमारा टिक लगा हुआ है, तो हमने पहले से ही डेस्कटॉप साइट अपने फ़ोन में ओपन की हुई है। अब तीन लाइन यहाँ पर आपको शो होगी, इन तीन लाइन पर आपको क्लिक करना है। एक बार क्लिक करने के बाद देखिए यहाँ पर लिखा मिलेगा पेमेंट स्टेटस, जी हाँ ये पेमेंट स्टेटस है, इसी पर आपको क्लिक करना है। जैसे हमने क्लिक किया और देखिए क्लिक होने के बाद ये सभी ऑप्शन हमारे सामने ओपन हो चुके हैं। इन ऑप्शन में से डीबीटी स्टेटस ट्रैकर ये आपको लिखा मिलेगा, इस पर आपको क्लिक कर देना है। अब जैसे हमने इस पर क्लिक किया, देखिए यहाँ पर ये सभी ऑप्शन ओपन हो चुके हैं और यहाँ पर क्लिक करके आपको कैटेगरी का चुनाव करना होता है। सबसे पहले नीचे लिए चलते हैं, नीचे आना है और देखिए यहाँ पर आपको लिखा मिलेगा एनी अदर एक्सटर्नल सिस्टम, इस पर यहाँ पर क्लिक कर दीजिएगा। यहाँ पर क्लिक करने के बाद जितने भी उत्तर प्रदेश राज्य के दिव्यांग, विधवा, वृद्धावस्था, कुष्ठ अवस्था या तलाकशुदा pension धारक हैं, यहाँ से अपना pension Payment status चेक कर सकते हैं, ऑनलाइन देख सकते हैं। अब देखिए क्या कार्य करना है। जो आपकी pension का रजिस्ट्रेशन संख्या है, pension एप्लीकेशन आईडी नंबर है, वह नंबर यहाँ पर आपको दर्ज करना है। और आपकी फ़ोन की स्क्रीन पर जो कुछ इस प्रकार से वर्ड वेरिफिकेशन आपको दिखाई देंगे, वह आपको इस बॉक्स में दर्ज करने हैं और सर्च के आइकन पर आपको क्लिक कर देना है। आपके सामने pfms के माध्यम से जो pension Payment status है वह शो हो जाएगा, जैसे कि हम आपको अभी दिखा रहे थे। आप चेक कर सकते हैं कि आपकी pension बैंक खाते में ट्रांसफ़र हुई या फिर नहीं हुई, और यदि हो चुकी है तो किस तारीख में ये क्रेडिट की गई है, और यदि पेंडिंग है तो कहाँ पर पेंडिंग है, किस स्टेप में पेंडिंग है, ये सभी चीज़ें यहाँ से आप चेक कर सकते हैं। आज की जानकारी में बस इतना ही। यदि आपको हमारी दी हुई जानकारी पसंद आई तो वीडियो को ज़रूर लाइक कर दीजिएगा। आपके एक लाइक से हमें बहुत ज़्यादा मोटिवेशन मिलता है। और यदि जानकारी को लेकर मन में कोई सवाल है, डाउट है, पूछना चाहते हैं, नीचे कमेंट बॉक्स में जाकर पूछ सकते हैं। सभी सवालों का जवाब आपको दे दिया जाएगा। लास्ट में हम निवेदन यही करेंगे, चैनल को सब्सक्राइब और साथ ही बेल आइकन के बटन को प्रेस करना ना भूलें। अब हम आपसे मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक और नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।